Hello everyone, welcome back to my channel. मैं हूँ प्रतिभा। मेरे channel Kanpur kitchen and blog में आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए फिर से एक नई रेसिपी लेकर आई हूँ। अगर आपको मेरी ये आज की रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, शेयर कीजिएगा अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए आज की रेसिपी शुरू करते हैं।
फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे मूली के पत्ते और चने के साग की रेसिपी। तो यहाँ पर हमने ये 250 ग्राम chane ka saag लिया हुआ है, जिसे बिल्कुल बारीक बारीक काट लिया हुआ है। और जितना साग लिया हुआ है उतने ही हमने पत्ते लिए हुए हैं मूली के, जिन्हें भी हमने धो करके अच्छे से बारीक बारीक काट लिया हुआ है। यहाँ पर तीन हमने आलू लिए थे, ये नए आलू हैं तो इन्हें हमने इन्हें हमने बिना छीले ही इस तरह से कट कर लिया हुआ है और तीन से चार बार पानी से अच्छे से धो लिया हुआ है। एक कढ़ाई में हम पाँच से छः बड़े चम्मच सरसों का तेल डालेंगे। इस सब्जी को आप सरसों के तेल में ही बनाइएगा। तेल गरम हो गया, एक चम्मच जीरा डालेंगे। साथ ही साथ हम इसमें डालेंगे लहसुन। तो लगभग छः से सात कलियाँ लहसुन है जिसे चॉप करके डाला हुआ है। अब हम इसमें डालेंगे चार बारीक कटी हुई हरी मिर्च और इसी के साथ हमने अदरक को भी क्रश कर लिया हुआ है। आप चाहे तो मिक्सी में पीस कर इसका पेस्ट बनाकर भी डाल सकते हैं। ये देखिए, हमें इसे अच्छे से भूनना है। अभी हमने इसमें हींग नहीं डाली है तो हींग डालेंगे। हींग भी इस सब्जी में बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है, तो कोई भी चीज़ आप स्किप ना करें। ये देखिए, जैसे ये हल्का सा भुन जाता है हम इसमें आलू डाल देंगे। आलू डाल के अच्छे से मिक्स करेंगे। ये देखिए, और इस तरह से मिक्स करते हुए हमें आलू को अच्छे से भूनना है। तो लगभग तीन से चार मिनट तक इसे भून लें तो आलू हल्की सी सॉफ्ट भी हो जाएगी और अच्छे से भुन जाएगी, जिसका फ्लेवर सब्जी में बहुत अच्छा लगेगा। तो ये देखिए, अब हम इसमें ये जो पत्ते हमने काट के रखे हैं, चने का साग और मूली के पत्ते, इन्हें डाल देंगे और अच्छे से मिक्स करेंगे। अभी आपको ये दिख रहे होंगे कि बहुत ज़्यादा दिख रहे हैं और थोड़ी देर में आप देखेंगे कि ये पचकर बिल्कुल नीचे चले जाएंगे। ये देखिए, अच्छे से मिला देंगे हम इसमें। मिला दिया हुआ है मैंने। अब हम इसमें डालेंगे नमक। तो नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ही डालें। फ्रेंड्स, कोई भी रेसिपी हो, नमक और मिर्च हमेशा आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालें। ये देखिए, अच्छे से मिक्स किया हुआ है। अब हम इसमें आधा ग्लास से थोड़ा सा कम पानी डालेंगे, थोड़ा सा, क्योंकि जो चने के पत्ते होते हैं उन्हें पकने में थोड़ा सा टाइम लगता है, इसलिए पानी डालना बहुत ही ज़रूरी है, नहीं तो फिर ये अच्छे से पकता नहीं है। तो ये देखिए, हमने इसे ढक के पकाया हुआ है। लगभग सात से आठ मिनट का टाइम लग जाता है। सब्जी को बनने में थोड़ा सा टाइम ज़्यादा लगता है। अभी आप देख सकते हैं ये जो पत्तियाँ हैं वो अच्छे से पक चुकी हैं, बट अभी इसमें थोड़ा सा पानी बचा है जिसे हम ऐसे ही खुला पका के सुखा लेंगे सारा पानी। तो ये देखिए फ्रेंड्स, अब इसका सारा पानी अच्छे से सूख गया है। तो अब हम इसमें मसाले डालेंगे।
एक चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे। डेढ़ चम्मच के जितना हम इसमें धनिया का पाउडर डालेंगे, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर डालेंगे। तो मिर्च आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालें, क्योंकि हमने इसमें हरी मिर्च भी डाली हुई है। अच्छे से मिक्स करेंगे। गैस का फ्लेम हम लो टू मीडियम के बीच में रखेंगे, जिससे कि हम मसालों के साथ सब्ज़ी को अच्छे से कुक कर सकें और सब्ज़ी हमारी जले भी नहीं। तो ये देखिए, अच्छे से मिक्स करने के बाद हम इसे ढक के पकाएंगे लगभग तीन से चार मिनट के लिए बिल्कुल धीमी आंच में, जिससे जो भी मसाले हमने डाले हैं वो अच्छे से पक जाएंगे और उनका फ्लेवर भी सब्ज़ी में अच्छे से आ जाएगा। तो हमने इसे चार से पाँच मिनट तक ढक के पकाया हुआ है। अब हम इसे खुले में पकाएंगे लगभग धीमी आंच में आठ से दस मिनट तक। जब तक ये नीचे इस तरह से चिपकने ना लगे तब तक आप इसे पकाइए, तभी इसका टेस्ट अच्छा आता है। तो ये लीजिए, हमने इसे सात से आठ मिनट तक और पका लिया हुआ है और ये हमारी बहुत ही स्वादिष्ट सब्जी, हरे पत्तेदार सब्जी बनके तैयार है। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा।